स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में महत्वपूर्ण अभिक्रिया के बारे में अध्ययन करेंगे। यह अभिक्रिया हर साल के पेपर में पूछा जाता है, तो आप सभी विद्यार्थी इस प्रश्न को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अभिक्रिया का नाम पहले याद रखेंगे, कार्बिल एमीन अभिक्रिया। कार्बिल एमीन अभिक्रिया क्या होते हैं, कैसे बनता है, इसमें कौन-कौन से पदार्थ को लिया जाएगा, आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर जो लेंगे मेथिल एमीन लेंगे। क्या लेंगे? मेथिल एमीन की क्रिया, मेथिल एमीन की क्रिया, मेथिल एमीन की क्रिया क्लोरोफार्म से कराया जाएगा। किससे कराया जाएगा? क्लोरोफार्म, क्लोरोफार्म तथा क्लोरोफार्म तथा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड ले सकते हैं या सोडियम हाइड्रोक्साइड ले सकते हैं, यहाँ दोनों लिया जा सकता है। ले सकते हैं के ओ एच, इसका नाम क्या है? पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, के साथ मिलाकर, के साथ मिलाकर गर्म करने पर, मिलाकर गर्म करने पर, गर्म करने पर, अब यहाँ पे गर्म करेंगे तो क्या प्राप्त होगा? तो ध्यान देंगे, जब गर्म करेंगे तो मेथिल आइसोसाइनाइड क्या बनेगा? मेथिल, यहाँ लिख देंगे methyl, methyl isocyanide, isocyanide, methyl isocyanide, methyl isocyanide क्या बनेगा? यहाँ पर जब कार्बिल एमीन अभिक्रिया में क्या बनता है? Methyl isocyanide. मेन केमिकल क्या है, यहाँ ध्यान देना है, आइसोसाइनाइड। एक बार बोर्ड के पेपर में पूछा गया था कि कार्बिल एमीन अभिक्रिया क्या देता है, तो कार्बिल एमीन अभिक्रिया आइसोसाइनाइड देता है, इसको आपको याद रखिएगा। और उसके साथ क्या आइसोसाइनाइड, और यहाँ लिखेंगे तथा, तथा लिख सकते हैं यहाँ पर potassium hydra, potassium chloride K C L बनता है, के सी एल तथा, ध्यान देंगे यहाँ पर तथा पहले हटा देंगे, यहाँ पर के सी एल तथा जल बनता है, जल बनता है, जल बनता है। अब इस रिएक्शन को जो है आप सभी विद्यार्थी याद रखिएगा। क्या लेना है? मेथिल एमीन। तो मेथिल एमीन का सूत्र क्या होता है? तो यहाँ पे लिखेंगे C H three, C H three, N H two, यह हो गया मेथिल एमीन हो गया। और यह है chloroform, C H C L three chloroform, और उसके साथ जो है के ओ एच पोटेशियम हाइड्रोक्साइड मिला के गर्म करेंगे तो C H three एन सी, इसका नाम क्या है, methyl isocyanide, three potassium chloride, और यहाँ पे लिखेंगे आपका थ्री एच टू ओ मतलब पानी है, और यहाँ संतुलित करने के लिए यहाँ पर थ्री लगा लिया जाएगा। दोनों पक्ष क्या हो गया है यहाँ पर संतुलित है। एक बार संतुलित को भी चेक कर सकते हैं कि मतलब संतुलित है कि नहीं है। तो यहाँ पर देखेंगे C S three, C S three, N यहाँ है और यहाँ से एन और यहाँ से सी ले लेंगे, यहाँ से सी एन सी हो गया, और यहाँ पर थ्री सी मतलब थ्री के यहाँ पर है और सी एल तीन है, मतलब पोटेशियम भी तीन संख्या है, क्लोरीन की भी तीन संख्या है, हाइड्रोजन यहाँ पे छः और चाहिए, तीन दूना छः, तो यहाँ पर तीन यहाँ है, एक चार और चार दो मिलकर के छः हो गया, और यहाँ सी एस थ्री है तो सी एस थ्री यहाँ पर है। दोनों पक्ष क्या हैं, आपस में बराबर हैं। तो कार्बिल एमीन अभिक्रिया क्या देता है, तो कार्बिल एमीन अभिक्रिया आइसोसाइनाइड बनता है, लेकिन यहाँ पे क्या लिए हैं, मेथिल एमीन लिए हैं, इसलिए यहाँ पर मेथिल आइसोसाइनाइड बनता है। तो इस अभिक्रिया को आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। यह अभिक्रिया कई सालों के बोर्ड में पूछा जा चुका है और इस अभिक्रिया को दो बार पढ़िए, यह अभिक्रिया आपको याद हो जाएगा। तो आज का वीडियो कैसा लगा आप सभी विद्यार्थी एक बार जरूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इस चैनल के माध्यम से महत्वपूर्ण जो है प्रश्नों को बताया जाता है जो हर साल के बोर्ड के पेपर में पूछा जाता है। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।